नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel devdharaupdates में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे हिमाचल में जो है स्कूल, कॉलेज, विश्वविद्यालय और तकनीकी संस्थान जो है चार अप्रैल तक बंद रहेंगे और होली के कार्यक्रम जो है नहीं होंगे। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन जो है आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हिमाचल प्रदेश में स्कूल, कॉलेज, विश्वविद्यालय, तकनीकी संस्थान चार अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक जो है बंद रहेंगे। प्रदेश में कोरोना के मामले बढ़ने पर यह फैसला लिया गया है। स्कूल और कॉलेजों में शिक्षक और अन्य स्टाफ जो है आएगा। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने शुक्रवार को आपदा प्रबंधन के अधिकारियों के साथ हुई बैठक में यह फैसला लिया। दसवीं और बारहवीं के छात्र जो है स्कूल आते रहेंगे। जिन स्कूलों और कॉलेजों में जो है परीक्षाएं चल रही है उनमें भी छात्र और स्टाफ जो है आएगा। बोर्डिंग स्कूल में हॉस्टल सुविधा जारी रहेगी। होली को लेकर कोई कार्यक्रम आयोजित नहीं किए जाएंगे। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने अपील करते हुए कहा कि लोग घरों में ही अपने परिवार के साथ होली मनाएं। होली के सार्वजनिक कार्यक्रम भी नहीं होंगे। तीन अप्रैल को हिमाचल में सरकारी छुट्टी जो है घोषित कर दी गई है और दो अप्रैल को गुड फ्राइडे की छुट्टी है और चार अप्रैल को रविवार। सरकारी विभागों में तीन दिन की छुट्टियों का जो है पैकेज बना है। प्रदेश में तेईस मार्च से मेलों के आयोजनों पर जो है रोक लग गई है। सांस्कृतिक, धार्मिक और कार्यक्रमों और सार्वजनिक लंगरों पर भी जो है रोक लगा दी गई है। निजी कार्यक्रमों में दो सौ से ज़्यादा लोग शिरकत जो है नहीं करेंगे और इंडोर कार्यक्रमों में क्षमता जो है पाँच पचास प्रतिशत ही लोग ही आ सकेंगे। जिला प्रशासन की अनुमति के बाद जो है सामाजिक, धार्मिक, खेल, मनोरंजन, शैक्षणिक, राजनीतिक या सांस्कृतिक कार्यक्रम जो है आयोजित किए जा सकेंगे। आईटीआई विभाग, आईटी विभाग और जिला प्रशासन ऑनलाइन अनुमति जो है प्रदान करेंगे। सामुदायिक भोज, धाम, लंगर जैसे आयोजनों से पहले प्रबंधक और कैटरिंग स्टाफ को कोविड नेगेटिव जो रिपोर्ट लाना आवश्यक होगा। यह रिपोर्ट जो है छियानवे घंटे से ज़्यादा पुरानी नहीं हो सकती। बंद स्थानों या बिना टेस्ट स्टाफ के जरिए भोज या लंगर आयोजित नहीं होंगे। जिला प्रशासन के लिए स्थानीय पुलिस और पंचायती राज संस्थाओं को ऐसे कार्यक्रमों की जानकारी देनी आवश्यक होगी ताकि दोनों ही कोविड प्रोटोकॉल के तहत कार्यक्रम का आयोजन सुनिश्चित कर सकें। वहीं प्रदेश के कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा जो है इकसठ हज़ार छः सौ सोलह पहुँच गया है। सक्रिय मामले अब उन्नीस सौ तीन हो गए हैं। अब तक अठवंजा हज़ार छः सौ उनासी संक्रमित ठीक हो चुके हैं और एक हज़ार सोलह की जो है मौत हो चुकी है।
बिलासपुर में कोरोना के सक्रिय केसों की संख्या जो है एक सौ नौ, चंबा ग्यारह, हमीरपुर एक सौ सैंतालीस, कांगड़ा तीन सौ छियासठ और किन्नौर सात, लाहौल स्पीति एक और कुल्लू बाईस, मंडी इकसठ, शिमला एक सौ छियासठ, सिरमौर एक सौ इकतीस और सोलन दो सौ पैंसठ और ऊना ज़िले में छः सौ सतारह है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जो है सब्सक्राइब करें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन जो है आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।